अब हनुमान शब्द का तात्विक अर्थ समझें संस्कृत व्याकरण की दृष्टि से। संस्कृत में हनु शब्द का अर्थ है डुड्डी, जौ, जड़बू, दाढ़, ये ये पार्ट जो होता है वो हनु। और हनु मान शब्द का अर्थ है जिसके पास वो है वो, ऐसे जैसे हम कहते हैं ना बुद्धिमान, तो कौन? जिसके पास बुद्धि है वो बुद्धिमान। आयुष्मान, आयुष्मान में देते हैं ना आयुष्मान भव, अर्थात आयुष, लॉन्जिविटी जिसके पास है वो आयुष्मान। तो ऐसे हनुमान, लिटरल ट्रांसलेशन उसका हुआ डुड्डी वाला, the one who has a jaw. आपको आप कहेंगे वो तो सबके हैं, एवरीबॉडी हैज it, तो क्या सब हनुमान है? नहीं। वाल्मीकि Ramayana के उत्तरकांड में बहुत सुंदर अर्थ किया है। मत्करोत्सृष्ट वज्रेण हनुरस्य यथा हतः नाम्ना वै कपिशार्दूलो भविता हनुमानिति। ये प्रसंग बाद में आएगा चौपाई में, तब डिटेल में कहूंगा, लेकिन संक्षेप में कह दूं, बहुत छोटे थे जब हनुमान जी, प्रातःकाल में उनको भूख लगी, उगता हुआ सूरज देखा, फल है ऐसा मान के जब सूरज को लेने गए, खाने गए, सूरज ने इंद्र को पुकारा, रक्षा करो, बचाओ, और इंद्र ने वज्र का प्रहार किया। इंद्र का वज्र श्री हनुमान जी की डुड्डी पर लगा है, दाढ़ पर लगा, जौ पर खंडित हुई। इंद्र कहता है मत करो सृष्ट वज्रेण, मेरे हाथ से जो वज्र छूटा, थंडरबोल्ट वज्र वो छूटा है, उससे उसकी डुड्डी पर निशान बन गया, इसलिए अब ये हनुमान नाम से जाना जाएगा। नामना वै कपिशार्दूलो भविता हनुमान इति। अठारहवीं चौपाई जब आएगी ना, जुग सहस्र जोजन पर भानु लील्योताही, उसमें हम इस प्रसंग को डिटेल में उसके स्पिरिचुअल मीनिंग के साथ समझेंगे। दूसरा, गुजराती हिंदी मीडियम में आप पढ़े होंगे, थोड़ा सा संस्कृत ग्रामर का बेस होगा, हिंदी ग्रामर में भी वही है, गुजराती में समास विग्रह, संधि विग्रह। तो हनुमान शब्द कैसे बनता है? हन उ मान, हनुमान। हन धातु में उ प्रत्यय लगता है और मध्य मतु प्रत्यय तद्वितीय तद्वितीय करके हुआ हन उ मान। हन धातु का एक अर्थ है हिंसा, हनन। हनन शब्द भी देखो हन से ही होता है। वह रूट जो है जहां से हनुमान शब्द बनता है हन, वो हनुमान जी को प्रक्षेपण, प्रहार और संहार की प्रचंड शक्ति देता है। और इस नाम के अर्थ के अनुसार श्री हनुमान जी, जिसके पास प्रक्षेपण शक्ति, शक्ति है, जो प्रहार कर सकते हैं, जो प्रहार का अर्थ है अटैक कर सकते हैं, और जो संहार कर सकते हैं, डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, ये शक्ति के अनुसार श्री हनुमान जी सर्व संकट को हरने वाले, विविध प्रकार के भूत प्रेत पिशाच, ग्रहों की बाधा इत्यादि को दूर करने वाले, पीड़ा के निवारक, शत्रु के स्तंभक और असुर संहारक हैं। और ये सारी बातें गोस्वामी तुलसीदास जी श्री हनुमान चालीसा में बताते हैं। दसवीं चौपाई, भीम रूप धरी असुर संहार, ये हन धातु है, अनन, असुरों का नाश करना। ग्यारहवीं चौपाई में लाय सजीवन लखन, हाँ वो जीवन दाता के रूप में संकट दूर किया। चौबीसवीं चौपाई में, चौबीसवीं चौपाई, भूत पिशाच निकट नहीं आवे महावीर जब, ये हन धातु का अर्थ है भूत पिशाच से। पच्चीसवीं चौपाई, नासे हरे सब पीड़ा, संकट मोचक, पीड़ा को दूर करने वाले हनुमान जी। छब्बीसवीं चौपाई में संकट ते हनुमान छुड़ावे मन क्रम बचन ध्यान जो लावे, संकट को दूर करने वाले। उसी बात को फिर से छत्तीसवीं चौपाई में कहा, संकट कटे मिटे सब पीरा जो सुमिरे हनुमत बल बीरा। और अड़तीसवीं चौपाई में जो सत बार पाठ कर कोई, राजेंद्र जी, आपने जो कहा ना सात बार पाठ करता हूं, ये अपभ्रंश है, लोगों ने अपनी तरह से अर्थ निकाला, क्योंकि कई लोग ये करते हैं। हनुमान चालीसा में जब गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं जो सतबार पाठ कर कोई, वो एक्चुअली संस्कृत शब्द है शत, जिसका अवधी भाषा में हुआ सत, तो सौ पाठ हनुमान जी के, हनुमान चालीसा के हंड्रेड पाठ का महत्व है। लेकिन फिर सत का कुछ लोगों ने, सात का भी सत होता है ना, तो सात को भी अपभ्रंश में सत कर दिया लोगों ने, तो सौ में से बच के सीधे और संतोष लेने लगे कि हमने तो जो गोस्वामी जी कहते हैं जो सतबार पाठ कर कोई। लेकिन देखिए, कल भी मैंने कहा था, the number is not important. मूल तो बात जो हनुमान जी गोस्वामी कह देते हैं, जो यह पढ़े हो ही सिद्धि साखी गौरी सा। हन धातु का दूसरा अर्थ है गति। व्याकरण शास्त्री गति शब्द के तीन अर्थ करते हैं, ज्ञान, गमन और प्राप्ति। तो इस अर्थ में हनुमान जी ज्ञानवान हैं, गमनशील हैं, ऑलवेज ऑन द मूव, और प्राप्ति, जो भी इच्छा हो भक्त की वो प्राप्त करा देने वाले हैं। प्रिय सज्जनों, समय की मर्यादा है। संस्कृत भाषा इतनी समृद्ध है, वहां पर एक-एक अक्षर का अर्थ होता है। दुनिया भर में केवल संस्कृत ऐसी लैंग्वेज है प्रिय सज्जनों, where each word obviously but each letter has a meaning, each alphabet has a meaning. ये कहीं नहीं मिलेगा। संस्कृत भाषा के प्रत्येक शब्द का अर्थ होता है, कोई भी नाम होगा उसका अर्थ है। ये विश्व में नहीं मिलता सब जगह पे। हमारा जो नाम यहां बैठे हुए सब लोग जो होंगे, यदि उनका संस्कृत नाम है तो प्रत्येक के नाम का अर्थ होता। पंकज, कमल, पंके जायते इति पंकज, जो कीचड़ में उत्पन्न होता है। स्वाति नक्षत्र है। सभी के नाम का अर्थ है कोई ना कोई। अंग्रेजी में जॉन से जाकर पूछो, hey what's the meaning of your name? I don't know, I don't know what John means. कोई मीनिंग नहीं उसका। एक शब्द का अर्थ है इतना ही नहीं, एक एक अक्षर का अर्थ होता है।
प्रिय स्वजनों, संस्कृत में केवल क अक्षर है ना, उसके 26 मीनिंग है, 26 मीनिंग्स, ओनली द लेटर क। अब आप कहोगे कैसे पता चलेगा? वो रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट से पता चलता है कि किस शब्द में कहां प्रयोग किया गया है। क का अर्थ है ब्रह्म, क का अर्थ है बालक, क का अर्थ है उत्तमांग मस्तक, क का अर्थ है रोंगटे, उसको भी क कहते हैं। क का अर्थ है सुख। मैं जब Bhagavat की कथा करता हूं तो कंस शब्द की व्याख्या है, कंस सुखम स्यति नश्यति इति कंस, जो सुख को नष्ट कर दे वो कंस है। क शब्द का अर्थ है, बड़ी प्यारी बात है। कमल पुष्प है ना, सुंदर। गोपियां कहती हैं, कान्हा जब तुम ब्रज में होते हो ना तो यमुना जी में जो ये सुंदर कमल खिलते हैं, यमुना की शोभा बढ़ाते हैं, सुंदर लगते हैं हमें। लेकिन कन्हैया जब तुम सन्मुख नहीं होते ना तो वो कमल क मल, अच्छा क का एक अर्थ है जल पानी, मल कचरा, कमल सुंदर नहीं दिखते, वो पानी का कचरा दिखता है। कमल, तो क अर्थ नहीं, कर नहीं, तो क एक अक्षर के 26 अर्थ है। ह नु मा न, चार अक्षर हैं। ह का भी अर्थ होता है, नु का भी अर्थ होता है, मा का भी अर्थ होता है, न का भी अर्थ होता है। ये सारे अर्थ इस ग्रंथ में लिखे हुए हैं। आप पढ़ना बाद में, क्योंकि समय की मर्यादा में सभी चीजें मैं यहां बता नहीं सकता। तो जय हनुमान ज्ञान गुण सागर। हनुमान जी ज्ञान और गुण के भंडार हैं। कोई भी ऐसा गुण नहीं जो हनुमान जी में आपको प्राप्त न हो। जय कपीस, कपि शब्द का अर्थ है वानर। कपि का ईश, वानरों का स्वामी, वानरों का अधिपति, यह कपीश। लेकिन यहां एक स्पष्टता कर दूं प्रिय स्वजनों, लोगों ने हनुमान जी का ट्रांसलेशन किया, विशेष करके इंग्लिश में जो कॉफी टेबल बुक्स आती है ना, उसके पिक्चर्स बहुत अच्छे होते हैं, प्रिंटिंग बहुत अच्छा होता है, लेकिन उसमें जो लिखा होता है कंटेंट वो केवल पास टाइम एक्टिविटी होती है। You don't have to take that content too seriously. Hanuman ji की बहुत सुंदर फोटो बताएंगे, फिर नीचे आइटलिक्स में लिखेंगे हनुमान, फिर उसका ट्रांसलेशन करना है the monkey headed, uh, monkey headed god, the monkey god.
मंकी गॉड अपमान है ये हनुमान जी का। तो कभी भी आप भी जब किसी को, आपके अमेरिकन फ्रेंड को किसी को समझाओ, Hanuman, you know what that monkey god, मत बोलना कभी भी, क्योंकि वो गलत अनुवाद, उसका गलत रेफरेंस देता है। वो मंकी नहीं है, वो बंदर नहीं है, वानर जाति है। याद रखिए, हमारे यहां कई प्रकार की जातियां होती है। They are humans. वानर जाति, जैसे आज भी नागालैंड है, नागालैंड में जो रखते हैं वो क्या, क्या कहते हैं उनको? Naga community. They are Naga people, Naga people. तो नाग पीपल क्या वो सब ऐसे सरपेंट वाले हैं वहां पर? They are human being, they are as human as we are. Maybe tribal हैं, थोड़े एडवांसमेंट थोड़ा कम हुआ है, but still medically they are homo sapiens, they are human beings, they are not snakes. ऐसे वानर जाति है, ऑब्वियसली वो बंदर नहीं है, they are humans. तो कपीश क्यों कहा? कारण है, कपि किसको कहते हैं? कम जलम पिबति इति कपि। क का अर्थ है जल, अभी मैंने जो कमल शब्द का बताया ना, कम जलम, क का अर्थ है जल, पिबति पीता है जो, वो कपि है। तो जल तो सब पीते हैं, हम भी तो कपि हुए, हाँ, लेकिन इसका तात्विक अर्थ, जल का जो शोषण करता है, सबसे बड़ा कपि कौन है? सबसे अधिक जल कौन पीता है? सूर्य। सूर्य जब चमकता है, उसकी जब गर्मी आती है, तो समुद्र का जल इवेपोरेट होने लगता है। कल्पना देखिए कितनी भव्य है, पोएटिक ब्यूटी देखिए इसकी। science जिसको कहेगा इवेपोरेशन, शास्त्र कहता है ये सूर्य नारायण समुद्र का जल पी रहे हैं। वेपर्स जब ऊपर की ओर जा रही हैं तो सूर्य नारायण वो जल पीते हैं। कपि, इनके पास सूर्य के जैसा ज्ञान है, सूर्य के जैसा तेज है, इसलिए श्री हनुमान जी को कपीश कहा। Is like sun.
कपीश का एक अर्थ ब्रह्म है, द सुप्रीम ब्रह्म, कपीश। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर जय कपीश। ये वानर भी बंदर नहीं है। संस्कृत व्याकरण की दृष्टि से कहूं, वने भवम वानम, वन नाम के ब्रह्म में जो मग्न रहते हैं, वानम राति इति वानरः, जो ब्रह्मानंद प्रदान करते हैं, आनंद प्रदान करते हैं, वो वानर हैं। ये बात रामचरितमानस के किष्किंधा कांड में जामवान जी अंगद और सभी वानरों से कहते हैं, हम सब सेवक अति बड़ भागी, संतत सगुण ब्रह्म अनुरागी। हम सब सगुण ब्रह्म की उपासना करते हैं, इसलिए हम भाग्यशाली हैं। भगवान श्री रामचंद्र जी का राज्याभिषेक हुआ, उसके बाद उत्तरकांड में काकभूषुंडी जी गरुड़ जी से कहते हैं, ब्रह्मानंद मगन कपि सबके प्रभुपद प्रीति, जात न जाने दिवस तिन्ह गए मास शट बीती। छह महीने कहां बीत गए पता नहीं चला। क्यों? क्योंकि ये सारे कपि ब्रह्मानंद में मग्न थे। कपीश भक्ति मार्ग की दृष्टि से भगवान शंकर जब अवतार धारण करके आए, वानर देह धारण किया, क्यों किया? कोई भी स्वरूप ले सकते थे ना, वानर स्वरूप क्यों लिया? महात्मा लोग बताते हैं, जंगल में रह करके अति सरलता से जो मिल जाए वो फल फूल खा करके जीवन निर्वाह हो सके, इसलिए आजीविका के लिए कोई विशेष पुरुषार्थ की आवश्यकता न पड़े, इसलिए वो वानर देह लिया। जीवन का मूल्यवान समय, प्रेशियस टाइम, केवल ब्रेड एंड बटर की व्यवस्था करने के लिए और मे बी ऊपर थोड़ा जाम लगाने की व्यवस्था करने के लिए भी। हम कहते हैं ना, हम ह्यूमन बीइंग्स हैं, लेकिन हमारी परिस्थिति तो देखो, 25 साल तक पढ़ना पड़ता है। क्यों? कोई लड़का पढ़ता नहीं होगा ना तो माता पिता कहेंगे पढ़, नहीं तो खाएगा क्या।
नहीं पढ़ेगा तो काम नहीं करेगा, नौकरी धंधा नहीं मिलेगा, कंस नहीं, क्या कहेगा, भीख मांगेगा। इसका अर्थ, the most precious formative years beginning of life, you have to invest, maybe spend, so that you can earn your bread and butter. पेट भर सको। पूरे एनिमल किंगडम में देखो, किसी की स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी जाने की जरूरत ही नहीं है, पेट तो आसानी से भर सकते हैं। तो बेहतर कौन है? दूसरी बात, निवास भी पेड़ की बखोल में, किसी गुफा में, कहीं पर भी रह सकें, घर बनाने की कोई झंझट नहीं, इसलिए वानर देह। तीसरी बात, उच्च कुल में जन्म हुआ है उसका अहंकार ही कभी न हो। भक्ति मार्ग में तो अहंकार बहुत बड़ा विघ्न है, इसलिए वानर देह। और अखंड ब्रह्मचर्य है जो हनुमान जी का, वो अखंड ब्रह्मचर्य के कारण जो तेज उत्पन्न होता है श्रीअंग में, उसको वानर की जो रोंगटे होते हैं ना, उसके नीचे छुपा सके, तेज प्रकट न हो, इसके लिए वानर देह। जय कपीश तिहु लोक उजागर, तीनों लोक को उजागर करने वाले तीन लोक कौन से? भूहु, भुवः, स्वः। भूः पृथ्वी लोक, भुवः अंतरिक्ष स्पेस, और स्वः स्वर्गलोक। ये तीन लोक को उजागर करने वाले, प्रकाशित करने वाले श्री हनुमान जी।